हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आज का टॉपिक है कंकाल एवं पेशी तंत्र, स्केलेटल एंड मस्कुलर सिस्टम। इसके अंतर्गत कंकाल को और पेशी, मांसपेशियों को पढ़ा जाएगा। कंकाल क्या होता है? हमारे शरीर में हड्डियों का जो ढांचा होता है, जिस तंत्र से हमारे शरीर में जो हड्डियों का ढांचा होता है वही कंकाल होता है। उसका कार्य क्या है? शरीर को एक निश्चित आकृति प्रदान करना। अगर कंकाल ना हो तो हम लोग मांस के लोथड़े गोले हो जाएंगे और ढिमलाते फिरेंगे एक जगह से दूसरी जगह। तो इसलिए कंकाल क्या है? हड्डियों का एक ढांचा है जो हमारे शरीर को निश्चित आकृति प्रदान करता है। और हड्डियों में कार्बनिक पदार्थ एवं अकार्बनिक पदार्थ, हड्डियों में कार्बनिक पदार्थ और अकार्बनिक पदार्थ दोनों पाए जाते हैं। अब ये नहीं जरूरत है हमें कि कौन सा कार्बनिक पदार्थ और कौन सा कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं, बस इतना जानिए। और इसने इतना इसलिए बताया क्योंकि ये दो शब्द आते हैं, इसी को पूछा जाता है और दो शब्द इस लाइन से कनेक्टेड हैं। एक है विकैल्सीकृत, विकैल्सीकृत अस्थि, डीकैल्सिफाइड बोन, और एक है शुष्क अस्थि, ड्राई बोन। शुष्क अस्थि, ड्राई बोन जो है, जब अस्थियों को शुष्क किया जाता है तो कार्बनिक पदार्थ हट जाता है। अस्थियों को जब शुष्क किया जाता है तो उसमें से कार्बनिक पदार्थ अलग किया जाता है। हमने अभी बताया कार्बनिक पदार्थ और कार्बनिक पदार्थ दोनों मिलते हैं, तो कार्बनिक पदार्थ अलग हो जाता है तो शुष्क अस्थि कहते हैं उसे। और जब अकार्बनिक पदार्थ हट, हट जाता है, यानी कि जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड में हड्डियों को रखा जाता है तो उस समय अकार्बनिक पदार्थ हट जाता है। अस्थियों को जब एच सी एल में रखा जाता है तो अकार्बनिक पदार्थ हट जाता है, तो उसे विकैल्सीकृत अस्थि, डीकैल्सिफाइड बोन कहते हैं। याद कैसे करेंगे? यहाँ लिखा है शुष्क, शुष्क, शुष्क में क आ रहा है तो कार्बनिक पदार्थ अलग हो गए यहाँ से, और इसमें तब अकार्बनिक पदार्थ अलग होगा। कंकाल क्या है? अभी मैंने बताया कंकाल क्या है, लेकिन इसके कार्य क्या है? आंतरिक अंगों की सुरक्षा करना। अभी मैंने बताया अंगों, आंतरिक अंगों की सुरक्षा करता है, एक निश्चित आकृति प्रदान करता है, निश्चित आकृति एवं सहारा प्रदान करना, संचलन मसल मोमेंट में सहायता करना, खनिज एवं वसा का भंडारण करना और रक्त कोशिकाओं का निर्माण करना इत्यादि इसके कार्य हैं। अस्थियों का निर्माण और संरचना, यह एक अस्थि है, अस्थि को बनाया गया है। इस किस प्रकार की अस्थियों में किस प्रकार से निर्माण हुआ होता है इसके आधार पर। ये अस्थि में सबसे पहले अस्थि में बाहरी जो परत होती है, अस्थि की जो बाहरी परत होती है दो लेयर्स बनी होती है, डबल लेयर्स में होती है। एक, एक ये अंदर वाली लेयर और एक ये बाहर वाली लेयर, दो परत लेयर आपको दिख रही है। अंदर वाली को एंडोआस्टियम बोलते हैं और बाहर वाली को पेरीआस्टियम बोलेंगे। तीन शब्द आते हैं, एक होता है इंडो, एक इक्जो और एक इनके बीच में होता है मीजो। मीजो का मतलब मध्य, इंडो मतलब अंदर, एक्सो मतलब बाहर। ये तीन शब्द आपको देखने को मिलते हैं। और पेरी का एक शब्द आता है पेरी। पेरी का अर्थ होता है चारों ओर, यानी कि बाहर से चारों ओर। तो पेरियास्टियम मतलब चारों ओर, यानी कि बाहर से चारों ओर का जो लेयर होता है उसे पेरियास्टियम कहते हैं। बाहरी लेयर को पेरियास्टियम बोलते हैं। आस्टियम का मतलब आस्टियो शब्द से बना है और आस्टियो का अर्थ होता है हड्डी, अस्थि। एंडोआस्टियम अंत, अंदर वाले लेयर को एंडोआस्टियम बोलते हैं। उसके बाद इसके अंदर जो ये होता है, ये जो आपको दिख रहा है, ये मैट्रिक्स आधात्री बोलते हैं। ये ये द्रव्य को मैट्रिक्स बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक होता है ये लाल अस्थि मज्जा। ये लाल अस्थि मज्जा दोनों साइड में होता है, दोनों किनारों पर लाल अस्थि मज्जा होता है और बीच में होता है पीली अस्थि मज्जा, बीच में पीली अस्थि मज्जा। तो लाल अस्थि मज्जा और लाल अस्थि मज्जा दोनों किनारे पर होता है और बीच में होता है पीली अस्थि मज्जा। तो लाल अस्थि मज्जा में ही रक्त का निर्माण होता है। रक्त में क्या क्या होता है? रक्त में होता है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। यही कणिकाएं रक्त में होती हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। सबसे ज्यादा क्या होती है? आरबीसी होती है। इनकी छोटी छोटी संख्या होती है ना, इसलिए सबसे ज्यादा आरबीसी होती है। सर्कुलेटरी सिस्टम में इन लोगों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो आरबीसी, आरबीसी सबसे ज्यादा होती है, तो इसलिए ब्लड को अगर बोले तो मुख्य रूप से ब्लड में क्या होता है? आरबीसी। तो आर साधारण में, साधारण लैंग्वेज में आरबीसी को ही ब्लड बोलते हैं। ब्लड मतलब आरबीसी, हालांकि ब्लड में तीनों होते हैं। तो आरबीसी कैसी होती है? आरबीसी मतलब रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त कणिकाएं। तो इसमें शब्द क्या है? लाल। तो ये इसका निर्माण कहाँ होगा? लाल अस्थि मज्जा में। ये भी लाल अस्थि मज्जा है ये वाली, तो यहाँ भी निर्माण होगा। यानी कि खून का निर्माण, ब्लड का निर्माण लाल अस्थि मज्जा में होता है। फिर पीली अस्थि मज्जा किस लिए होती है? पीली अस्थि मज्जा में भी ब्लड का निर्माण होता है। जैसे इमरजेंसी केसेज, जैसे किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जाए और एक्सीडेंट हो जाएगा तो अचानक खून की कमी हो जाएगी, खून ज़्यादा बह जाएगा तो अचानक खून की कमी होगी, और जब अचानक खून की कमी होगी तो यहाँ पर पीली अस्थि मज्जा ब्लड का निर्माण करना शुरू कर देगी। मुख्य रूप साधारण परिस्थितियों में ब्लड का निर्माण कौन करती है? लाल अस्थि मज्जा। लेकिन विशेष परिस्थितियों में पीली अस्थि मज्जा वही ब्लड का निर्माण कर, करती है। दो शब्द और हैं इसके बारे में। फाइसिस, फाइसिस में एक है एपीफाइसिस, एक है डायाफाइसिस। एपीफाइसिस और डायाफाइसिस। डायाफाइसिस जो है पीली, पीली अस्थि मज्जा का जहां तक क्षेत्र है, यहां से यहां तक आपको पीली अस्थि मज्जा दिख रही है, तो ये पूरे हड्डी सहित, ये पूरे हड्डी को लेकर इस भाग को बोलेंगे डायाफाइसिस। और बाकी जो आ, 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 लाल अस्थि मज्जा का क्षेत्र दिख रहा है आपको इतना और इधर भी इतना, तो इसे बोलेंगे एपीफाइसिस। तो डायाफाइसिस और एपीफाइसिस आप ये ध्यान देंगे।
पेरीआस्टियम, अभी हमने बताया पेरियास्टियम के बारे में। पेरी का मतलब होता है चारों ओर, आस्टियम मतलब अस्थि, हड्डी। अस्थियों के चारों ओर उपस्थित आवरण जो श्वेत कोलेजन तंतुओं से बना होता है। श्वेत कोलेजन तंतु, इसके बारे में भी पढ़ेंगे। ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं होती है इसमें। ऑस्टियो का मतलब अस्थि, तो ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं होती है। अस्थि में हमेशा ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं होती है। इसमें कोलेजन तंतु समूह के रूप में एकत्रित रहते हैं, जिन्हें सार्पे तंतु बोलते हैं। ये कोलेजन तंतु जो होते हैं, जो श्वेत कोलेजन तंतु होते हैं, एक रूप में जिन्हें एकत्रित रहते हैं, जिस सिस्टम से एकत्रित होते हैं, जिस रूप में, उन्हें ही सार्पे तंतु या सार्पे साइबर्स बोलते हैं। एंडोआस्टियम, अभी इसके बारे में हमने समझाया था। एंडो का मतलब होता है अंदर, एंडो, इक्जो और मीजो होता है। ऑस्टियम मतलब अस्थि। अस्थि के अंदर मज्जा गुहा बोन मैरो कैविटी के चारों ओर एंडोआस्टियम से घिरी रहती है, अभी मैंने दिखाया। इसका निर्माण भी कोलेजन तंतुओं से होता है तथा यहाँ पर भी ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं होती है। ऑस्टियो मतलब अस्थि, तो ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं होती है। अधात्री मैट्रिक्स, अस्थि की मैट्रिक्स में धमनी, सीरा, तंत्रिका, लसिका वाहिनियां इत्यादि पाई जाती हैं। जो ये जो अस्थि है, ये वाली जो एरिया है, यानी कि ये श्वेत ये, ये एंडोआस्टियम के अंदर की जो एरिया है, यही तो मैट्रिक्स है, इसी में सब धमनियां, सीराएं इत्यादि सब जाती हैं, जिससे ब्लड का परिवहन किया जा सकता है। क्योंकि हड्डियों में भी तो कोशिकाओं से मिलकर हड्डियों में भी तो बनी होते है, तो वहाँ की तो ब्लड की जरूरत पड़ेगी, हर जगह ब्लड की जरूरत तो है, क्योंकि भोजन पहुंचाना तो हर जगह है, और भोजन कहाँ से हो जाएगा, ब्लड के माध्यम से ही जाएगा, तो इसलिए वहाँ भी कुछ होती है। यहाँ पर ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं होती है। हमने बताया हड्डियों में हर जगह ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं होंगी, क्योंकि ऑस्टियो का मतलब होता है अस्थि। ये आपस में मिलकर हैवर्सियन तंत्र का निर्माण, हैवर्सियन तंत्र जो होता है, धमनी, सीरा, तंत्रिका इत्यादि एक दूसरे से किस प्रकार से परिवहन करेगी और किस प्रकार से एक दूसरे से जुड़ेंगे हड्डियों के अंदर, इसके लिए एक सिस्टम होता है हैवर्सियन तंत्र। हमें नहीं पढ़ना इस बात को, हम लोग नहीं पढ़ेंगे, बस इतना जान लें। ये केवल स्तनधारियों में पाया जाता है हैवर्सियन तंत्र। नेक्स्ट, अस्थि मज्जा। अस्थियों के अंदर दो प्रकार की अस्थि मज्जा पाई जाती है। अभी हमने दिखाया लाल अस्थि मज्जा और पीली अस्थि मज्जा। पीली अस्थि मज्जा और लाल अस्थि मज्जा। लाल अस्थि मज्जा अस्थि के किनारे वाले भाग में होती है, जहां पर R B C, W B C और प्लेटलेट्स का उत्पादन होता है, इनका निर्माण होता है। और पीली अस्थि मज्जा केंद्रीय भाग में होती है। जब हमारे शरीर में अचानक रक्त की कमी होती है, जैसे दुर्घटना में, तो पीली अस्थि मज्जा में भी रक्त का निर्माण यानी कि R B C, W B C, platelets उत्पादन होने लगता है। अभी मैंने इस बात को समझाया। कंकाल तंत्र, मानव कंकाल, human skeleton. मानव कंकाल दो भागों में बांट सकते हैं, एक अक्षीय कंकाल एक्सियल स्केलेटल, एक उपांगीय कंकाल अपेंडिकुलर स्केलेटन, अक्षीय कंकाल, यानी कि जहां पर अक्ष, अक्षीय कंकाल मतलब अक्ष पर, अपने अक्ष पर, जैसे पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है ना, ये पृथ्वी है, इसका ये पृथ्वी है गोलाकार, ये अपने अक्ष है एक, पृथ्वी में एक डंडा खोज दे तो वो अपने अक्ष उसके चारों ओर घुमा दे तो अपने अक्ष पर घूमेगी। उसी प्रकार से एक मनुष्य बना दे यहाँ पर, जैसे ये एक मनुष्य है, इसका मुंडी है ये, हाँ ये एक मनुष्य है, इसका हाथ ही है, एक पैर है, ये इसकी मुंडी है। तो इस मनुष्य की मुंडी से एक, इसके सर से एक डंडा खोस दें, एक छड़ डाल दें इसके शरीर में, और इस छड़ के सहारे इसको घुमा दें तो इसको एक्सिस बोलेंगे। और ये छड़ निकलेगा कहाँ से ये मुझे नहीं पता है, आपको समझ लेंगे। तो ये छड़ जो है कि इसके सहारे अगर घुमाएंगे तो इसको एक्सिस बोलेंगे। तो इसका मतलब है कि एक्सिस मतलब अक्ष, अक्ष बोलेंगे। तो अक्षीय कंकाल किसे बोलेंगे? इसी को अक्षीय कंकाल बोलेंगे, इसी को। यानी कि कहने का मतलब कि हाथ और पैर को छोड़कर बाकी सब अक्षीय कंकाल में आएगा। उपांगीय कंकाल, आदमी बोलते हैं ना कि मार देंगे तो अपंग, अपंग हो जाओगे, इतना मारेंगे अपंग हो जाओगे। यानी कि लोग अपंग कैसे होते हैं? उनके हाथ डिस्टर्ब हो जाते हैं, डैमेज होते हैं, हाथ डैमेज होते हैं अथवा पैर डैमेज होते हैं। जब हाथ अथवा पैर डैमेज हो जाते हैं तो उसे उन्हें ही अपंग बोलते हैं। तो उपांगीय कंकाल में क्या आएगा? हाथ और पैर की हड्डियां, हाथ और पैर की हड्डियां उपांगीय कंकाल में आएगी। अक्षीय कंकाल, इसमें आती है सिर की अस्थियां, सिर की पूरी उरोस्थि, स्टर्नम। स्टर्नम एक सीने की हड्डी होती है जहां से पसलियां जुड़ती हैं, उसी को स्टर्नम बोलते हैं। उसके बाद पसलियां और रीढ़ की हड्डियां, रीढ़ की हड्डी ये पीछे कशेरुकाएं, यहाँ से पीछे पीठ पर जो बीच में होती हैं उन्हें रीढ़ की हड्डी कहते हैं, अभी दिखाएंगे। उपांगीय कंकाल में हाथ और पैर की अस्थियां आती हैं, तो हाथ की अस्थियां और पैर की अस्थियां, यानी कि हाथ की अस्थियां को बोलते हैं अग्रपाद एंड अंश मेखला। अंश मेखला का मतलब कि हाथ की अस्थियां जहां से शरीर से जुड़ती है उसी को अंश मेखला कहते हैं। होता है ना मैथ में अंश बटे हर, अंश बटे हर होता है तो अंश ऊपर होता है, तो ये अंश मेखला कहाँ होगी? ऊपर वाली। ऊपर का मतलब कि हाथ वाली में, और पैर वाली में तब क्या होगी? श्रोणी मेखला। पश्चपाद का मतलब पैर और एंड श्रोणी मेखला। अस्थि कंकाल में, मानव कंकाल में 206 हड्डियां होती है, तो आपको पता ही होगा 206 अस्थियां होती हैं। अक्षीय कंकाल में होती है 80। अक्षीय कंकाल में हड्डियों की संख्या 80 होती है। अक्षीय 80, अक्षीय 80 एक ही, एक ही प्रकार का याद कर सकते हैं, अक्षीय 80। उसके बाद उपांगी कंकाल के लिए कितनी बची? 126। 80 यहाँ हो गई तो 126 बची।
अस्सी में से अक्षीय कंकाल में अस्सी तो अस्सी में से उनतीस अस्थियां सिर की अस्थियां हैं। एक अस्थि स्टर्नम है, यानी कि सीने की अस्थि। बारह जोड़ी पसलियां होती हैं। बारह जोड़ी का मतलब कि चौबीस चौबीस पसलियां होती हैं। कशेरुकाएं की संख्या छब्बीस होती है। अग्र उपांगीय कंकाल में क्या होता है? अग्रपाद एवं अंश मेखला। अग्रपाद एवं अंश मेखला तथा पश्चपाद एवं श्रोणी मेखला। इसमें होती है बत्तीस प्लस बत्तीस, बत्तीस प्लस बत्तीस, बत्तीस बत्तीस मतलब कि एक हाथ में अंश मेखला को लेकर बत्तीस, दूसरे हाथ में भी अंश मेखला को लेकर बत्तीस। इसमें पश्चपाद में होती है श्रोणी मेखला में इकतीस प्लस इकतीस, इकतीस इकतीस मतलब कि एक पैर में श्रोणी मेखला को लेकर इकतीस, दूसरे पैर में भी श्रोणी मेखला को लेकर इकतीस, तो कितना हो जाएगा इकतीस इकतीस बासठ और बत्तीस बत्तीस चौंसठ, तो ये चौंसठ और बासठ एक सौ छब्बीस हो गया, एक सौ छब्बीस चाहिए हमें। तो इस प्रकार से हड्डियों का वितरण होता है। बारी बारी से देखते हैं सिर की अस्थियां, स्टर्नम को देखेंगे, पसलियां, रिब्स, अग्रपाद और पश्चपाद को देखते हैं बारी बारी से। ये skeletal system है, पूरे शरीर का skeletal system है, आप ये देख सकते हैं पूरे शरीर का skeletal system है। इसी को बोलते हैं अग्रपाद, इसे पश्चपाद बोलते हैं। और अग्रपाद ये कंधा जहाँ से जुड़ा होता है उसी को अंश मेखला बोलते हैं, और ये पश्चपाद यानी कि पैर जहाँ से जुड़ा होता है उसी को श्रोणी मेखला बोलते हैं। और इसी प्रकार से इस, इस साइड भी सिर की अस्थियां, नेक्स्ट सिर की अस्थियां 29 होती हैं अस्थियां सिर में, सिर में 29 होती हैं। इसका डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से होता है? सिर में सबसे पहले होता है क्रेनियल बॉक्स, यानी कि वो बॉक्स जिसमें हमारी खोपड़ी, हमारा मस्तिष्क स्थिर होता, स्थित होता है। तो क्रेनियल बॉक्स की अस्थियां, इसमें आठ अस्थियां होती हैं क्रेनियल बॉक्स में आठ। चेहरे की अस्थियां, चेहरा फेस, ये चेहरा है पूरा फेस, तो इसमें चौदह अस्थियां होती है। आप किसी चेहरे, किसी के चेहरे पर अगर आप ऐसे मारेंगे, एक झापड़ मारेंगे बिल्कुल ऐसे खींचकर, तो पूरा चौदह अंगुलियां, यानी कि अंगुलियों में चौदह हड्डियां होती है, कैसे अभी गिनाएंगे तो इस पूरा चौदह आएगा। इसलिए चेहरे में भी चौदह अस्थियां होती हैं। अंगुलियों में चौदह क्यों होती है? क्योंकि सभी अंगुलियां दो जगह से मुड़ती है, यानी कि तीन तीन पार्ट अंगुलियों के होता है, लेकिन अंगूठा का केवल दो ही पार्ट होता है, तो इस प्रकार चौदह होती है। तो ये पूरा जब चेहरे पर आएगा तो चेहरे में भी चौदह अस्थियां हो जाएंगी। कर्ण अस्थियां छह होती है, कान में छह अस्थियां होती है, एक कान में तीन और दूसरे कान में तीन, छह हो गई। स्टेपिज इनकस और मैलिस इसका नाम है, स्टेपिज, इनकस और मैलिस। गले की अस्थि, गला में एक अस्थि होती है यहाँ पर, जिसे हायोड बोलते हैं।
क्रेनियल बॉक्स, क्रेनियल बॉक्स की जो आठ अस्थियां होती है उसमें frontal, parietal, temporal, occipital, sphenoid, ethmoid. Parietal और टेम्पल दो दो होती हैं, बाकी सब एक ही होती हैं। अभी देखेंगे सबको। चेहरे में zygomatic, maxilla, nasal, vomer, inferior conchae, lacrimal, palate और मैंडिबल। वोमर और मैंडिबल एक एक होती है, बाकी सब इसमें दो दो होती हैं। कर्ण की अस्थियां स्टेपिज, इनकस और मैलिस दो दो होती हैं। एक कान में तीन होती हैं, एक स्टेपिज, एक इनकस, एक मैलिस। दूसरे कान में एक स्टेपिज, एक इनकस, एक मैलिस। और ये गले की अस्थि हायो, हायोड। ये है क्रेनियल बॉक्स जिसमें हड्डियों की संख्या होती है आठ। क्रेनियल बॉक्स, ये फ्रंटल एक अस्थि होती है फ्रंटल। फ्रंटल यानी कि फ्रंट मतलब सामने, कहता है ना बिल्कुल फ्रंट पर रह रहा है, मतलब सबसे आगे रह रहा है, सामने रह रहा है। यानी कि ये जो हड्डी होती है यहाँ पर, ये फ्रंटल कहते हैं इसे। यहाँ पर जो हड्डी होती है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर, तो इसे बोलते हैं फ्रंटल। यानी कि इसमें ये लला, ललाट भी आ जाएगा इसी में यहाँ पर। तो ये फ्रंटल है, ये पीले रंग के देख सकते हैं आप। उसके बाद पेरियोटल, पेरियोटल हड्डी, पेरियोटल क्या है, आप तेरे नाम झाड़ लीजिए, बीच से मा, बीच मांग फाड़ करके आप बाल झाड़ेंगे तो जहां से बीच मांग आएगा ऐसे ही वहां से पेरियोटल होगा। एक साइड इधर पेरियोटल, एक साइड इधर पेरियोटल। और पेरियोटल क्योंकि बहुत बड़ा होता है, यहाँ से लेकर यहाँ ये सिर्फ फ्रंटल को इतना छोड़कर आगे सब पेरियोटल होता है इतना तक, यहाँ तक, और ये यहाँ से यहाँ तक आता है, तो पेरियोटल बड़ा होता है, आप देख सकते हैं इसमें फिगर में पेरियोटल। और पेरी का अर्थ होता है चारों ओर, तो इसीलिए पेरियोटल नाम है इसका, पेरियोटल। उसके बाद टेम्पोर्टल, इसके नीचे होती है टेम्पोर्टल। पेरियोटल इतना तक होता है, इतना तक, उसके नीचे होती है यहाँ तक, यहाँ तक जो होते हैं टेम्पोर्टल, ये देख सकते हैं ये वाली टेम्पोर्टल है। उसके बाद ऑसिपिटल, फ्रंटल, फ्रंटल ये, उसके बाद यहाँ से पेरियोटल, फ्रंटल, पेरियोटल, उसके बाद और पेरियोटल के पीछे थोड़ी सी जो छूट गई यहाँ पर, तो उसे बोलते हैं ऑसिपिटल, ऑक्सीपिटल। उसके बाद स्फेनॉइड, स्फेनॉइड, ये स्फेनॉइड है, स्फेनॉइड जो है कि जहाँ पर ये फ्रंटल है, फ्रंटल यहाँ से आती है जो, यानी कि फ्रंटल, और इधर होता है टेम्पोर्टल। फ्रंटल के बाद पेरियोटल यहाँ, उसके नीचे टेम्पोर्टल, तो फ्रंटल और टेम्पोर्टल के बीच में थोड़ी सी जगह जो बचती है यहाँ पर, वो होती है ये स्फेनॉइड। एक ही हड्डी होती है। आप कंफ्यूज होगा यहाँ पर कि भाई एक साइड इधर होनी चाहिए, एक साइड इधर होनी चाहिए, एक ही कैसे हो गई? तो एक ही इस साइड से इस साइड तक जाती है, अभी दिखाएंगे, इसीलिए उसका आकार तितली के आकार का होता है। यहाँ देख सकते हैं अभी ये।
ये स्फेनोइड है, एक ही हड्डी है इस साइड से इस साइड तक। अभी कैसे जुड़ती है अगले फिगर में दिखाएँगे। उसके बाद है इथेमोइड, एक ये हड्डी होती है इथेमोइड, यानी कि आँख के साइड किनारे पर, तो इथेमोइड भी इधर से इधर तक जाती है। देखते हैं नेक्स्ट, ये नेक्स्ट देखते हैं सिर की अस्थियां। सिर की अस्थियां में क्रेनियल बॉक्स में आठ हो गई, सिर की अस्थियां यानी कि चेहरे की अस्थियां में चौदह हो गई। Zygomatic, maxilla, nasal, vomer, inferior conchae, lacrimal, palate और मैंडिबल। ये है नोजल। नोजल दो होती है, ये नोजल यहाँ पर ये हड्डी जो होती है उसी को नोजल कहते हैं। नोजल, नोज का मतलब नाक, तो नाक से ही नोजल बना है। उसके बाद लेक्राइमल, आँख, आँख के जस्ट नीचे छोटी छोटी दो अस्थियाँ होती है दोनों आँख के नीचे, लेक्राइमल का, लेक्राइम का मतलब होता है आंसू, तो आंसू जहाँ से बनता है लेक्राइमल, आंख के साइड से बनता है। जाइगोमेटिक, जाइगोमेटिक, कॉस्मेटिक, कॉस्मेटिक कहाँ लगाते हैं? यहाँ पर कॉस्मेटिक लगाते हैं। कॉस्मेटिक लगा के जब हंसते हैं तो हंसते हैं तो यहाँ फूल जाता है, और जहाँ पे यहाँ पर जो फूलता है हंसने के बाद वहीं उसके नीचे जो हड्डी होती है वहीं होती है जाइगोमेटिक। जागो ग्राहक जागो। वोमर, वोमर ये जो नाक है, नाक है इसके नीचे एक जो हड्डी होती है बिल्कुल ऐसे ही, उसे वोमर बोलते हैं। उसके बाद इंफेरियर नोजल, इंफेरियर नोजल ये नाक के नीचे जो हड्डी होती है नोजल वो वोमर बोलते हैं। और वोमर के किनारे यहाँ पर ये तो मसल्स है, ये तो मसल्स है, लेकिन इसके नीचे जो हड्डी होती है छोटी छोटी दो दोनों साइड में, उसे बोलते हैं इंफेरियर नोजल। एक होती है मैक्सिला और एक मेंडिबल। एक होती ये मेंडिबल है जो दाढ़ी बनाते हैं ना, आप दाढ़ी बनाते हैं तो मेंडिल मेंडिबल पर बनाते हैं, तो इसका मतलब यह नहीं है कि लड़कियां दाढ़ी नहीं बनाती तो उनका, उनका मेंडिबल नहीं होता है, वो भी दाढ़ी भले ना बनाए लेकिन मेंडिबल तो होता है ना। मेंडिबल, मेंडिबल पर ही कॉस्मेटिक लगाती हैं, और कॉस्मेटिक लगाकर अगर मुंह धो के पीछे पड़ गई तो, तो फिर आप मेंडिबल नहीं देख पाएंगे। फिर मैक्सिला, मैक्सिला क्या होता है? मेंडिबल के, मेंडिबल यहाँ से यहाँ तक एक ही होती है, उसके जस्ट ऊपर होती है मैक्सिबल अथवा मैक्सिला। मैक्सिबल अथवा मैक्सिला जहाँ से मूछ जमती है वहाँ से मूछ जहाँ से अलग होती है, देख इधर इधर, तो वो होती है मैक्सिबल, यानी कि मैक्सिबल भी दो होती है, वहाँ से वो भी डिवाइड होती है। ये मैक्सिबल पीली वाली मैक्सिबल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लेक्राइमल ये, उसके बाद जाइगोमेटिक, ये जाइगोमेटिक है दोनों साइड में, ये वाली, ये जो हंसने के बाद थोड़ा सा फूलता है वो नज, ये नोजल है, ये नोजल है दोनों साइड में, इन्फेरियर नोजल, इसके नीचे जो हड्डी है उसको इन्फेरियर नोजल को बोलते हैं। पेरेंटाइन, इसके नीचे वाला है वोमर, ये इसके जो जस्ट जो ये है, ये मसल्स है, ये तो मसल्स है, इसके नीचे जो हड्डी है मैक्सिला, ये जहाँ से मुझ अलग होती है दोनों साइड में मैक्सिला। मेंडिबल यहाँ से यहाँ तक मेंडिबल।
उसके बाद कर्ण की अस्थियां तीन होती है, स्टेपिज, इनकस और मैलिस। एक कान में तीन, दूसरे कान में तीन, छह हो गया, स्टेपिज, इनकस और मैलिस। और गले की अस्थि को हायोड बोलते हैं, इसको देखते हैं। ये है कान का चित्र, कान का चित्र है मसल सहित, सिर्फ हड्डियों का चित्र नहीं, पूरा कान का चित्र। और कान के अंतर्गत ये हड्डियों का चित्र है, स्टेपिस, इनकस, स्टेपिस ये, ये इनकस और ये मैलिस, स्टेपिस, इनकस और मैलिस। तो आप देख सकते हैं स्टेपिस के पार्ट सिर्फ इतना ही है, यही स्टेपिस है, बाकी इतना बड़ा सा इंकस है और उससे भी बड़ा मैलिस है। तो कान की सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस होगी, और न ही कान की बल्कि पूरे शरीर की सबसे हड्डी छोटी हड्डी स्टेपिस ही होगी। आगे अभी पढ़ेंगे इसके बारे में। उसके बाद गले की एक हड्डी होती है जिसे हायोड बोलते हैं। हायोड, ये हायोड है, ये हड्डी आपको ऐसे दिख रही है हायोड, तो ये यहाँ से ऐसे जाती है। ये जो है मेंडिबल है, मेंडिबल के नीचे ऐसे हायोड जाती है इस प्रकार से। ये देख सकते हैं, ये हायोड यहाँ पर दिखाया है, ये हायोड, ये हायोड इस कलर का दिखाया हुआ है हायोड। इसमें भी आप देख सकते हैं हायोड, ये अलग कलर में दिखाया है ना हायोड, ये हायोड हड्डी है। उसके बाद उरोस्थि स्टर्नम, हमने सिर की हड्डियों में उनतीस को देख लिया, सिर की हड्डियां उनतीस, यानी उसके बाद उरोस्थि स्टर्नम ये होती है यहाँ पर वक्ष, यानी कि सीने में बीचों बीच जो हड्डी होती है, अस्थि होती है, यहाँ जहाँ पर पसलियां आकर मिलती है उसी को स्टर्नम बोलते हैं। ये सब पसलियां हैं दोनों साइड में, और ये बीच जहाँ से मिल रही हैं यहीं तो है स्टर्नम, ये स्टर्नम है। उसके बाद पसलियां रिब्स, हमने बताया बारह जोड़ी होती है, यानी कि चौबीस पसलियां होती है। एक से सात जोड़ी तक की को पसलियों को वास्तविक पसलियां बोलते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये जोड़ियां ये डायरेक्ट जाकर के ये स्टर्नम से मिल रही हैं, दोनों साइड की होती हैं, यानी कि जोड़ी में होती है ना, तो डायरेक्ट स्टर्नम से मिल रही हैं, तो इसलिए इन्हें वास्तविक पसलियां बोलेंगे, ट्रू रिब्स। आठवीं नौवीं और दसवीं जोड़ी, इसको आभासी पसली बोलेंगे। ये आठवीं जोड़ी ये है, न, आठवीं जोड़ी, नौवीं जोड़ी और दसवीं जोड़ी। आठवीं जोड़ी ये है, नौवीं जोड़ी ये है और दसवीं जोड़ी ये है। तो आठवीं नौवीं दसवीं जोड़ी क्या कर रही है, स्टर्नम के साथ जाकर नहीं मुड़ रहे, मिल रही है। आठवीं नौवीं और दसवीं जाकर ये सातवीं से जाकर मिल रही है, सातवीं और छठवीं से जाकर ये मिल रही हैं, उसके बाद स्टर्नम से मिल रही हैं, इसीलिए इन्हें आभासी पसलियां फाल्स रिब्स बोलते हैं।
नौवीं जो सॉरी ग्यारहवीं जोड़ी और बारहवीं जोड़ी, ग्यारहवीं और बारहवीं को प्लावी पसली बोलते हैं। प्लावी मतलब तैरना, फ्लोटिंग रिब्स। इसे क्यों बोलते हैं? क्योंकि आप ग्यारहवीं और बारहवीं को यहाँ देख सकते हैं। ये ग्यारहवीं जोड़ी आपको दिख रहा, बारहवीं जोड़ी दिख रहा है, इससे पहले ग्यारहवीं जोड़ी इधर दिखेगा। तो ग्यारहवीं जोड़ी और बारहवीं जोड़ी जाकर किसी से जुड़ती नहीं है, सिर्फ पीछे वर्ट कशेरुका से जुड़ी रहती है, आगे किसी से जुड़ती नहीं है, इसलिए इन्हें फ्लोटिंग रिंग या प्लावी रिब्स बोलते हैं। देखते हैं आगे फिगर के रूप में इसको। रिब्स, रिब्स एनाटॉमी, ये रिब्स एनाटॉमी है। ये स्टर्नम है बीच वाले, स्टर्नम के बाद ये पसलियां जुड़ती है, आगे से स्टर्नम से निकलती है और पीछे कशेरुकाओं से जाकर मिल जाती हैं। तो ये इसी के अंदर हमारा फेफड़ा और यकृत सब सुरक्षित रहता है। तो ये स्टर्नम एक से सात जोड़ी, ये डायरेक्ट आप दिख रहे हैं कि ये स्टर्नम से जाकर मिल रही है डायरेक्ट, ये स्टर्नम से डायरेक्ट मिल रही है, ये भी डायरेक्ट, ये भी डायरेक्ट, ये भी डायरेक्ट, सब डायरेक्ट स्टर्नम से मिल रही हैं इधर के भी। और ये जो है आठवीं, नौवीं और दसवीं जोड़ी को देखें अगर, ये आठवीं, आठवीं ये है, नौवीं ये है और दसवीं ये है। तो आठवीं, नौवीं और दसवीं को अगर हम देखें तो ये जो का जाकर पहले सातवीं से मिल रही है, आठवीं, नौवीं, दसवीं जोड़ी क्या कर रही है, पहले सातवीं से मिल रही है, उसके बाद स्टर्नम से मिल रही है, इन्हें इसीलिए इन्हें फाल्स रिब से बोलते हैं। और ग्यारहवीं या बारहवीं तक किसी से मिलती नहीं है, इसलिए इन्हें फ्लोटिंग रिब्स बोलते हैं। नेक्स्ट है, एक मिनट, उसके बाद है रीढ़ की हड्डी कशेरुकाएं छब्बीस होती हैं, मैंने बताया कशेरुकाओं की संख्या छब्बीस होती है। ये सात कशेरुकाएं यानी कि एक से सात तक कशेरुकाएं, सात कशेरुकाएं को ग्रीवा कशेरुकाएं बोलते हैं, सर्वाइकल वर्टिब्रेज। ग्रीवा क्यों? कि क्योंकि गर्दन के पास जाती है। एक कशेरुकाएं यहाँ से लेकर एकदम शुरू होकर पीछे के पीठ से बीचों बीच यहाँ तक जाती है, टेल बोन तक बिल्कुल। तो ये सात, एक से सात कशेरुकाएं गर्दन में ही समाप्त होती है, गर्दन में होती हैं, तो इसलिए इन्हें ग्रीवा कशेरुकाएं बोलते हैं। उसके बाद बारह कशेरुकाएं वक्ष कशेरुकाएं हैं, इन्हें थोरेसिक वर्टिब्री बोलते हैं। वक्ष क्यों? क्योंकि गर्दन के बाद बारह कशेरुकाएं, ये स्टर्नम आगे स्टर्नम है, कशेरुकाएं तो पीछे है ना, तो आगे जो स्टर्नम है, स्टर्नम के सीधी में होती हैं बारह कशेरुकाएं, तो इसलिए उन्हें वक्ष कोशिकाएं बोलते हैं, वक्ष कशेरुकाएं बोलते हैं। उसके बाद पांच कशेरुकाएं कटी कशेरुकाएं हैं, लंबर वर्टिब्रेज। कटी क्यों? क्योंकि ये स्टर्नम के नीचे जो पेट है उसके पीछे होती हैं, पीछ पीठ में, इसलिए इन्हें कटी कशेरुकाएं बोलते हैं। एक कशेरुका या पांच कशेरुका बोल सकते हैं, बच्चों में पांच होता है, बड़े पर वयस्क होने पर जुड़ जाती हैं पांचों और एक हो जाती हैं। इन्हें त्रिकास्थि कशेरुका बोलते हैं, उसके नीचे होती है। और एक कशेरुका अनुत्रिकास्थि बोलते हैं, जहां जिसको टेल बोन बोलते हैं, अभी दिखा रहे हैं।
ये देख रहे हैं कशेरुकाओं का फिगर है ये। ये इंटीरियर फिगर है, ये राइट साइड से देखेंगे, साइड से देखेंगे तो ये पोस्टीरियर फिगर है, यानी कि आगे से देखेंगे ऐसे दिखाएगी, पीछे से देखेंगे तो ऐसी दिखाई देगी। कशेरुकाएं ये होती है सर्वाइकल वंश, ग्रीवा कशेरुकाएं, ये गर्दन के पास इतना गर्दन में होती हैं। उसके बाद ये यहाँ से यहाँ तक जो होती है ये स्टर्नम के पीछे होती है। उसके बाद ये लंबर कशेरुकाएं यानी कि पेट के जस्ट पीछे होती है। उसके बाद ये स्फेरिकल और ये कोकेक्स, ये टेल बोन है, यही है टेल बोन। उसके बाद है अंश मेखला एवं अग्रपाद एवं अंश मेखला। हमने कंकाल तंत्र को दो भागों में बांटा था अभी जस्ट। कंकाल तंत्र को दो भागों में, अक्षीय कंकाल और उपांग अपेंडिकुलर अक्षीय कंकाल और अपेंडिकुलर यानी कि उपांगीय कंकाल। तो अक्षीय कंकाल को देख लिए, उसके बाद उपांगीय कंकाल को देखते हैं। उपांगीय कंकाल को भी दो भागों में बांटे थे, अग्रपाद एवं अंश मेखला और पश्चपाद एवं श्रोणी मेखला। अंश अग्रपाद एवं अंश मेखला, अग्रपाद का मतलब कि हाथ, पूरा हाथ, और अंश मेखला का मतलब हाथ जहां से शरीर से जुड़ा हुआ है जिस हड्डी के द्वारा, वो है अंश मेखला। पश्चपाद का मतलब पूरा पैर, और श्रोणी मेखला का मतलब जहां से पैर शरीर से जुड़ा हुआ है वो श्रोणी मेखला है। अग्रपाद में बत्तीस बत्तीस होती हैं, अंश मेखला में दो हड्डियां होती हैं। अंश मेखला यानी कि जो हाथ को जोड़ता है दो हड्डियां होती है, एक स्कैपुला और एक क्लोएकल। क्लोएकल का अर्थ होता है कॉलर बोन, जिसे हंसली की हड्डी कहते हैं। आप शर्ट पढ़े पहनेंगे ना तो शर्ट में आपका जो कॉलर होगा जहां पर होगा वहीं पर यहाँ पर कॉलर बोन होगी, वहां से यहाँ से देखेंगे ऐसे तो आपको महसूस होगा ये कॉलर बोन। तो एक कॉलर बोन होती है एक, और एक क्लोएकल। अग्रपाद तीन भागों में बटा होता है, बाहु, प्रबाहु और हस्त। ये बाहु है यहाँ से यहाँ तक, ये बाहु, ये प्रबाहु यहाँ से यहाँ तक, और ये हस्त। तो बाहु में हड्डी एक, एक ही हड्डी होती है बड़ी सी, ये यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक, जिसे ह्यूमेरिस बोलते हैं। प्रबाहु में दो हड्डी है, रेडियस और अल्ना बोलते हैं। यहाँ तक में दो रेडियस और अल्ना होती है। और हस्त में, हस्त को तीन भागों में बांटते हैं, कार्पल, मेटाकार्पल और फेलेंजिस। कार्पल में आठ होती है। कार्पल का अर्थ होता है कलाई, और ये कलाई जो है, कलाई में ऐसे ऐसे छोटी छोटी हड्डियां होती हैं जो एक दूसरे पर सरकती हैं। आठ हड्डियां होती हैं जो एक दूसरे पर, ये जुड़ी नहीं रहती हैं, एक दूसरे पर सरकती हैं। इसको भी हम लोग आगे देखेंगे अभी। तो कार्पल आठ होती है। मेटाकार्पल, कार्पल के बाद यहाँ ये अंगुलियों को जोड़ने के लिए पांच हड्डियां यहाँ से, यहाँ से, यहाँ, ये, ये और ये, ये पांच हड्डियां निकलती हैं, इन्हीं को बोलते हैं मेटाकार्पल। उसके बाद, इसके बाद फेलेंजिस, अंगुलियां, अंगुलियों में चौदह हड्डियां होती हैं। और अंगुलियों को ऐसे मोड़ेंगे तो दो पार्ट, दो जगह से मुड़ेगा, यानी कि तीन तीन पार्ट हो जाएगा। अंगुलियों का पार्ट तीन होगा, एक दो तीन, और सभी अंगुलियों का ऐसा ही होगा, लेकिन अंगूठे में केवल दो ही पार्ट होगा, एक और दो, तो इसलिए चौदह हो गया। तो फेलेंजिस में अंगुल, अंगुलास्थिया में चौदह।
उसी प्रकार एक एक हाथ का हो गया एनाटॉमी, उसी प्रकार से दूसरे हाथ की होगी, कहने की जरूरत है नहीं। ये ह्यूमेरिस है, रेडियस अल्ना ये है, ये अंगुलास्थियाँ, अंगुलास्थियाँ, ये कार्पल्स। पर उसी प्रकार से पश्चपाद में श्रोणी मेखला, श्रोणी मेखला की जो हड्डी होती है उसे बोलते हैं इनोमेटिक, इनोमिनेट, इनोमिनेट। पश्चपाद में श्रोणी मेखला, तो श्रोणी मेखला की जो हड्डी होती है इनोमिनेट बोलते हैं। जैसे अंक अंश मेखला वाले को स्केपुला और क्लेकल दो होती है, लेकिन श्रोणी मेखला में सिर्फ एक ही होती है। ये पैर जहाँ से जुड़ा होता है सिर्फ एक ही हड्डी से, बड़ी सी हड्डी होती है उससे जुड़ा होता है। ये पैर जुड़ा है और इसी को यही एक हड्डी है, एक इधर एक इधर, जिसे बोलते हैं इनोमिनेट। पश्चपाद में जांग, घुटना और पिंडली पैर। जांग की हड्डी को फीमर बोलते हैं, ये फीमर है, ये फीमर है। घुटने की हड्डी को पटेला बोलते हैं, यहाँ पर ये छोटी सी गोल हड्डी होती है जो घूमती है, पटेला। और उसके बाद पिंडली की हड्डी को टीबिया और फिबुला बोलते हैं, इसमें होती है टीबिया एक है, एक फिबुला, दो हड्डियां हैं। उसके बाद पैर, टार्सल, मेटाटार्सल, फेलेंजिस, जैसे हाथ में था कार्पल, मेटाकार्पल, फेलेंजिस, उसी प्रकार से पैर में टार्सल, मेटाटार्सल, फेलेंजिस। टार्सल में सात होती हैं, जैसे कार्पल में आठ था उसी टार्सल में होती है। तो टार्सल में सभी हड्डियां छोटी छोटी होती हैं, एक दूसरे पर सरकती हैं, जैसे कार्पल में था उसी प्रकार से। मेटाकार्पल, मेटाटार्सल, जिस प्रकार से कार्पल में था अंगुलियों को जोड़ने के लिए पांच हड्डियां निकली थी, उसी प्रकार से मेटाटार्सल में, में, में पैर की अंगुलियों को जोड़ने के लिए पांच हड्डियां निकलती हैं। उसके उसी प्रकार से फेलेंजिस, जिस प्रकार से हाथ की अंगुलियों में चौदह होती थी, तीन जगह से अंगुलियां मुड़ती थी, दो जगह से अंगूठा मुड़ता था, उसी प्रकार से पैर में भी होता है चौदह। ये आप देख सकते हैं और इसको बड़े फिगर में यहाँ भी देख सकते हैं। ये ये ह्यूमेरिस, रेडिसलना और ये फीमर, टिबिया, फिबुला, ये सब देख सकते हैं। ये अग्रबाहु है, ये पश्चबाहु है, ये यहाँ से जुड़ती है और ये कंधा यहाँ से जुड़ता है। उसके बाद अस्थि संधि, अस्थि संधि, अस्थि संधि का मतलब कि बोन जॉइंट, यानी कि हड्डियां एक दूसरे से किस प्रकार से जुड़ती होती है, इसके लिए अस्थि संधि होती है। तीन संधियां होती हैं, तंतुमय संधि, अचल संधि। तीन संधियां यानी कि अचल, जिसमें अचल मतलब चलना और मतलब नहीं, जिसमें बिल्कुल मोमेंट नहीं होती है उसी को अचल संधि कहते हैं। इनमें जुड़ने वाली अस्थियों के बीच बिल्कुल भी गति नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल खोपड़ी की हड्डियां, खोपड़ी की हड्डी में गति तो होती नहीं है, फ्रंटल, पेरियोटल, टेम्पोरल इत्यादि जो हड्डियां उसमें गति नहीं होती है ना। दांत एवं जबड़ों के बीच बीच की हड्डियां, ये भी दांत और जबड़ों के बीच की हड्डियों में बिल्कुल गति नहीं होती है। दांत बिल्कुल स्ट्रांगली जुड़ा होता है ना, तो इसलिए इसमें गति नहीं होती है। वो अलग बात है कि किसी का दांत टूटने वाला हो तो वो हिलता है, अथवा किसी का दांत कोई मार के तोड़ दे तो वो हिलने लगता है, तो वो अलग बात हो गई।
उपास्थि, उपास्थि संधि यानी कार्टिलेजियस जॉइंट। अस्थि और अस्थि उपास्थि होती है, जो अस्थियां होती है वो कठोर होती हैं, और अस्थियों का प्रीमेच्योर पार्ट यानी कि ऐसी अस्थियां जो लचीली होती हैं उन्हें उपास्थि बोलते हैं। जैसे अगर आप मीट खाते हैं तो कुछ ऐसी अस्थियां होती हैं जो लचीली होती है जिन्हें खा जाते हैं चबाकर, और कुछ ऐसी अस्थियां होती हैं जिन्हें खा नहीं पाते तो उसको वेस्ट में डाल देते हैं, यानी कि साइड कर देते हैं। तो जिसको खा जाते हैं उपास्थि होती है, जिसको नहीं खाते अस्थि होती है। तो उपास्थि और अस्थि में अंतर है कि उपास्थि लचीली होती है, अस्थि कठोर होती है। तो उपास्थि संधि, जब उपास्थि लचीली होती है तो थोड़ी बहुत तो मूवमेंट हो ही जाएगी इसमें, तो इसमें जुड़ने वाली अस्थियों के बीच थोड़ी बहुत गतिशीलता होती है। एग्जाम्पल कशेरुकाएं वर्टिब्रिज के बीच जो कशेरुकाएं हैं ना, वर्टिब्रिज थोड़ी सी थोड़ी बहुत गतिशीलता होती है, इसीलिए हम इधर और इधर हो जाते हैं। अगर गतिशीलता बिल्कुल नहीं होती तो हम इधर ऐसे नहीं हो पाते, क्योंकि जब ऐसे होते हैं तो कशेरुकाएं जो होती है उनके बीच थोड़ी बहुत गति होती है। पूर्ण संधि साइनोवियल जॉइंट, साइनोवियल एक द्रव होता है, एक द्रव होता है साइनोवियल जो अस्थियों को मुलायम बनाता है। जिस प्रकार से मशीनरी पार्ट देखे होंगे आप, मशीनरी पार्ट में जहां पर घूमने वाला चीज होता है उस जैसे बेयरिंग इत्यादि, उसको घूमने वाले पर ग्रीस लगाना पड़ता है उसको मुलायम रखने के लिए। तो उसी प्रकार से शरीर में कौन ग्रीस डालेगा हड्डियों के बीच, तो शरीर में एक द्रव्य द्रव होता है साइनोवियल, साइनोवियल फ्लूइड इसे बोलते हैं। तो साइनोवियल नाम का द्रव होता है, तो वहीं जो ग्रीस का काम करता है शरीर में, तो इसलिए पूर्ण संधि को बोलते हैं साइनोवियल जॉइंट। और साइनोवियल जॉइंट बोलते जहाँ ग्रीस है तो वहाँ तो मुक्त रूप से गति होगी ना, तो मुक्त रूप से इसमें गति होती है, इसमें मुक्त रूप से गति होती है। फॉर एग्जाम्पल कोहनी, घुटना, अंगुलास्थियाँ इत्यादि। कोहनी के रूप में मुक्त रूप से गति हो रही है, अंगुलास्थियाँ में मुक्त रूप से गति हो रही है मुक्त रूप से, इसी प्रकार से घुटनों में भी इत्यादि। आगे देखते हैं पूर्ण संधि जो साइनोवियल जॉइंट्स हैं इसको छह प्रकार में बांट सकते हैं। कंदुक खल्लिका संधि, ball and socket joint, ball and socket joint ये मल्टी एक्सल होता है। अंश मेखला एवं ह्यूमेरिस के बीच, श्रोणी मेखला एवं फीमर के बीच, अंश मेखला ये और ह्यूमेरिस ये, इनके बीच जो होता है ये यहाँ पर एक बाल सॉकेट टाइप का होता है, उसी में बाल जाकर घुसा रहा था। अभी फिगर दिखाएंगे जैसे, इसलिए इसको किसी प्रकार से जिधर चाहे उधर गति करा सकते हैं। कब्जा संधि, हिंज जॉइंट। कब्जा संधि का मतलब कि जैसे जिस प्रकार से ये दरवाजे का कब्जा होता है जो एक ही साइड में खुलता है, पीछे नहीं खुलता है ना, एक से, यानी कि यहाँ अगर कब्जा है तो यहाँ से लेकर यहाँ तक खुलता है पूरा, या पूरा ये बिल्कुल पीछे तक नहीं खुलता है। उसी प्रकार से कोहन, जैसे फॉर एग्जाम्पल कोहनी के में यह है, यहाँ से इसे जा रहा है, लेकिन पीछे ले जाना चाहे तो नहीं जाएगा, टूट जाएगा। तो इसलिए कोहनी में जो है कब्जा संधि होती है। इस तरह घुटने में, अंगुलास्थियाँ में भी, अंगुलास्थियाँ में यहाँ तक जाती है, पीछे नहीं जाती हैं।
खूंटी संधि इसी प्रकार से होती है, पाइवोट जॉइंट, रेडिसोलना टीबिया फिबुला के बीच। विसर्पी संधि कार्पल टार्सल में, कार्पल में हमने बताया था हड्डियां एक दूसरे के पर सरकती हैं, विसर्पण करती है। उसी प्रकार से टार्सल में भी काठी संधि, अंगूठे की कार्पल और मेटाकार्पल के बीच काठी संधि होती है, कार्पल और मेटाकार्पल के बीच यहाँ पर संधि होती है, जो काठी संधि बोला अभी दिखाएंगे। इसी प्रकार से इलिप्सॉइड संधि मेटाकार्पल और फेलेंजिस के बीच, मेटाकार्पल फेलेंजिस के बीच एलिप्सॉइड संधि होती है। फिगर के माध्यम से देखते हैं इसको। बाल एंड सॉकेट जॉइंट, ये सॉकेट है और ये बाल है, सॉकेट में जाकर बाल घुस जाएगा और चारों तरफ हो सकता है, जैसे यहाँ पर अभी मैंने बताया ये चारों तरफ हो सकता है, उसी प्रकार से पैर में भी है। ये है कब्जा संधि, रेडिसलना यहाँ पर ह्यूमेरस से आकर जुड़ती है, रेडिसलना ह्यूमेरस से आकर जुड़ती है, तो ये कब्जा संधि अभी मैंने दिखाया। ये है एक बड्डी है, इस पर से एक बड्डी रखी हुई है और ये इसके द्वारा जुड़ी हुई है और इस प्रकार जुड़ी हुई कि चारों तरफ घूम सकती है। खूंटी संधि, जैसे खूंटी संधि बोलते, जैसे ये ये घूम सकती है ना, तो यहाँ पर खूंटी संधि का एग्जाम्पल आ जाएगा। यहाँ पर इलिप्सॉइड संधि, ये दो ब्लॉक हैं, दो ब्लॉक एक दूसरे पर सरक रहे हैं इस प्रकार से, इस प्रकार से एक दूसरे पर सरक रहे हैं। तो ये कार्पल के बीच में ये बहुत सारी हड्डियां हैं छोटी छोटी, और इन्हीं हड्डियां, ये हड्डियां एक दूसरे के ऊपर सरकती हैं, इसीलिए कलाई घूमती है, सरकती हैं। तो सैडल जॉइंट, हम अंगूठा के कार्पल मेटाकार्पल के बीच ये सैडल जॉइंट होता है, यानी कि एक गद्दीदार जो है तो होता है, एक गद्दीदार पदार्थ इनके बीच में होता है। सैडल का मतलब होता है गद्दी, तो गद्दीदार पदार्थ होता है, इसीलिए इन्हें सैडल जॉइंट बोलते हैं। यहाँ पर ये घूम सकते हैं, जिस पर ये ब्लॉक देख रहे हैं, ये ब्लॉक देख रहे हैं, थोड़ा बहुत इधर हो सकता है, थोड़ा बहुत इधर हो सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं हो सकता, इसमें यही होता है। यहाँ पर, यहाँ से तो घूम सकती है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा ही घूमती है, ज़्यादा नहीं घूमती है। By ellipsoid joint, ellipsoid joint यहाँ पर होता है, जिस प्रकार से ये ब्लॉक इस ब्लॉक में इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, इधर भी, इधर भी, यानी कि बाई एक्सियल हो सकता है। तो ये बाई एक्सियल होती है, दो डायरेक्शन में घूम सकती है। जैसे ये इस प्रकार से घूम सकती है, लेकिन इस प्रकार से घूम सकती है, लेकिन इधर नहीं घूम सकती, मतलब कि बाई एक्सियल दो डायरेक्शन में घुमाया जा सकता है इसको। मानव शरीर में दो सौ छह अस्थियां होती है, आप जानते हैं, और पसलियों के पेशियों की संख्या जो होती है छह सौ उनतालीस, मांसपेशियों या पेशियों की संख्या होती है छह सौ उनतालीस। मानव शरीर में पेशियों का विकास मीजोडर्म से होता है। डर्म का मतलब होता है त्वचा, इसमें तो डर्म का मतलब त्वचा, और इसके संबंध में तीन शब्द आते हैं, क्योंकि त्वचा तीन परतों से मिलकर बना होता है, एक मीजोडर्म, एक एक्टोडर्म, एक्टोडर्म और एक इंडोडर्म।
त्वचा तीन परतों से मिलता है, एक्टोडर्म, इंडोडर्म, मेसोडर्म। मीजो का मतलब मध्य, इंडो मतलब अंदर, एक्टो मतलब अथवा एक्जो मतलब बाहर। एक्टो और एक्जो मतलब बाहर, मीजो मतलब अंदर और मीजो मतलब बीच और इंडो मतलब अंदर। इस शब्द को, तीनों शब्द को हमने पहले भी इसी वीडियो में बताया है। तो ये तीन परतें होती हैं, तो जिसमें से सबसे बीच वाली परत होती है मीजोडर्म। तो मीजोडर्म से ही मानव शरीर के पेशियों का विकास होता है। परंतु आंखों की आयरिस, लार ग्रंथियां, स्वेद ग्रंथियां, स्तन ग्रंथियां इत्यादि से संबंधित पेशियों का विकास एक्टोडर्म से होता है, बाहर वाली से। पेशियों में संकुचन एवं प्रसरण होता है। संकुचन यानी कंट्रैक्शन और प्रसरण मतलब रिलैक्सेशन, यानी कि इसी के, इसी को उत्तेजनशीलता गुण कहते हैं। उत्तेजनशीलता गुण क्या है? जैसे ये यहाँ पर ये हम ऐसे कर रहे हैं, मुड़ रहे हैं, तो हड्डियों की बात छोड़ दीजिए, हड्डियों तो जुड़ी ही रहती है रेडियल अल्ना ह्यूमेरिस से। तो हड्डियों के ऊपर जो मांसपेशियां हैं, तो मांसपेशियां किस प्रकार से, जब ऐसे कर रहे हैं तो यहाँ की मांसपेशियां सिकुड़ जा रही हैं, जब ऐसे कर रहे हैं तो यहाँ की मांसपेशियां फैल जा रही हैं। तो मांसपेशियों में सिकुड़न और फैलाव का गुण होता है, इसी गुण को उत्तेजनशीलता का गुण बोलते हैं। मानव शरीर की सबसे लंबी एवं मजबूत हड्डी होती है फीमर। फीमर मानव शरीर की सबसे लंबी और मजबूत हड्डी होती है। सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिज, जो कान में होती है और ये जांघ में होती है, अभी दिखाएंगे फिगर। सबसे पतली एवं चमकीली हड्डी होती है फिबुला। स्टेपिज, स्टेपिज क्या होता है? स्टेपलर, आप देखें ना स्टेपलर, पंच मारने वाला। तो स्टेपलर जो होता है, स्टेपल जब करेंगे तो उसकी पिन जो होती है स्टेपलर की छोटी छोटी होती है, बिल्कुल पतली पतली छोटी छोटी, बिल्कुल छोटी छोटी होती है ना पिन, इतनी छोटी छोटी। तो इसलिए स्टेपलर की पिन छोटी होती है, तो स्टेपिज हड्डी जो होती है सबसे छोटी हड्डी होती है। होती कहाँ है? कान में होती है। सबसे लंबी और मजबूत हड्डी, सबसे लंबी और मजबूत हड्डी है तो फीमर। फीमर सबसे लंबी होती है क्योंकि लंबे समय तक फीमर फीवर जो होता है, अगर किसी को फीवर हो गया, बुखार हो गया, तो लंबे समय तक चलता है फीवर, तो इसलिए फीमर हड्डी सबसे लंबी होती है। सबसे पतली एवं चमकीली हड्डी होती है फिबुला। बुला मतलब बुल, सांड या बैल। बुल मतलब सांड या बैल। तो सांड या बैल आपको देखेगा तो आपको दौड़ा लेगा, दौड़ा के पतला बना देगा, पतला बना के चमकीला कर देगा बिल्कुल ही। तो इसलिए सांड और बैल के पीछे ना पड़े, और मुख्य रूप से लाल कपड़ा लेकर पीछे तो बिल्कुल ना पड़े, नहीं तो आपको पतला और चमकीला कर देगा सांड। तो बुला से याद कर लेंगे। सबसे पतली और चमकीली हड्डी होती है फिबुला। सबसे कमजोर हड्डी होती है मेलियस। आप दस दिन से नहीं नहाएंगे तो आपके कान पर मैल जम जाएगी, कान पर मैल जम जाएगी, लेकिन मैल वो इतनी कमजोर होगी कि अगर आप साबुन से नहा लेंगे तो धुल जाएगी, घुल जाएगी साबुन में ही, तो इतनी बहुत कमजोर होती है। तो मैलियस हड्डी जो है सबसे कमजोर हड्डी होती है। कान पर मैल जमती है ना, तो होता कहाँ है मैलियस हड्डी? कान में होती है। मूवेबल बोन, मूवेबल मतलब कि घूमने वाली हड्डी, हमने दिखाया था पटेला और मेंडिबल। पटेला क्या होता है? पैर की हुमेरिस हड्डी होती है और उसके बाद टीबिया फिबुला होती है। तो हुमेरिस और टीबिया फिबुला डायरेक्ट नहीं जोड़ती है। जैसे सॉरी फी ओ फीमर, ह्यूमेरिस तो ये है, तो ये ह्यूमेरिस यहाँ पर रेडियस अल्ना होती है, तो ह्यूमेरिस और रेडियस अल्ना डायरेक्ट जुड़ती हैं दूसरे से, इसमें बीच में कोई अन्य हड्डी नहीं होती है। लेकिन पैर में, पैर में जो होता है फीमर और टीबिया फिबुला डायरेक्ट नहीं जुड़ते हैं, बीच में एक छोटी सी गोलाकार हड्डी होती है जिसे पटेला बोलते हैं, वो घूमने वाली होती है इसलिए घुटना घूमता है। मैंडिबल, जब हम बात करते हैं, बोलते हैं, खाते हैं कुछ अथवा हंसते हैं, तो ये जो होता है मैंडिबल जो होता है ऊपर नीचे होता रहता है। बोल रहे हैं तो मैंडिबल ऊपर नीचे हो रहा है, यानी कि मैंडिबल बिल्कुल घूमने वाली हड्डी है, तभी तो ये घूम रही है तो हम बोल पा रहे हैं, वरना जाम हो जाएगा तो फिर। पक्षियों के पंख में फ्लाइंग बोन होता है। फ्लाइंग बोन मतलब उड़ने वाली हड्डी, उड़ने वाली हड्डी मतलब जिसे प्नोमेटिक बोन बोलते हैं, प्नोमेटिक ये पंख में होता है, वो, वो बिल्कुल खोखली हड्डी होती है, खोखली होती है जिसमें इसमें वायु भर जाती है, और वायु भर जाती है तो उसको उड़ने में सहायता मिलती है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया होता है। ऑस्टियो मतलब हड्डी, मलेशिया मतलब कमजोर हो जाना, तो ऑस्टियोमलेशिया और रिकेट्स दो रोग होते हैं विटामिन डी और कैल्शियम की कमी से। कैल्शियम, विटामिन डी और कैल्शियम कमी से ऑस्टियोमलेशिया और रिकेट्स होते हैं। रिकेट्स छोटा सा शब्द है और ऑस्टियोमलेशिया बड़ा सा शब्द है। तो रिकेट्स छोटे बच्चों में होता है, बच्चों में होता है, और ऑस्टियोमलेशिया बड़े वयस्कों में होता है। एक होता है ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियो मतलब अस्थि, हड्डी, और पोर का मतलब हमने बताया साइंस में जहाँ पोर देखे उसका मतलब होता है छिद्र। तो हड्डियों में कैल्शियम की कमी से छेद हो जाते हैं, कैल्शियम की अगर कमी हो जाए तो हड्डियों में छेद हो जाते हैं, इसलिए ही ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं। अभी हम दिखाएंगे <clears throat> उसका फिगर। मानव शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी ये होती है सार्टोरियस, जांघ में होती है सार्टोरियस। सबसे बड़ी मांसपेशी ग्लूटियस मैक्सिमस नितंब में होती है। मैक्सिमस, मैक्सिमम और मैक्सिमस एक ही सब प्रकार का है। तो मैक्सिमम का क्या अर्थ होता है? मैक्सिमम का अर्थ होता है अधिक से अधिक। तो ग्लूटियस मैक्सिमस अधिक, सबसे अधिक से अधिक है, यानी कि सबसे बड़ी मांसपेशी है, नितंब में होती है। लड़कियां मटकते हुए जब चलती हैं तो आपको जो पीछे से मांसपेशी दिखता है तो उसे ही ग्लूटियस मैक्सिमस बोलते हैं। सबसे छोटी मांसपेशी स्टेपिडियस, कान में। हमने स्टेपलर से स्टेपिड, स्टेपिज हड्डी देखा था, जो सबसे छोटी हड्डी होती थी स्टेपिज, कान में होती थी, और स्टेपिज के ऊपर जो मांसपेशी होती है उसे ही स्टेपिडियस बोलते हैं, ये भी कान में होती है। इस सबसे मजबूत मांसपेशी है मेसेस्टर, जबड़े में। जब आप ग्लूटियस मैक्सिमस, जब आप ग्लूटियस मैक्सिमस का दीदार करेंगे तो आपके मैंडिबल पर थप्पड़ पड़ेंगे, और मैंडिबल थप्पड़ पड़ेंगे फिर भी आपका मैंडिबल नहीं टूटेगा, क्योंकि ये बहुत मजबूत मांसपेशी यहाँ पर होती है मेसेस्टर में। मैंडिबल जो होता है मैंडिबल के ऊपर साइड, यानी इधर जो मांसपेशी होती है इधर और इधर, ये सबसे मजबूत मांसपेशी होती है, इसी को मेसेस्टर बोलते हैं, जबड़ों में होती है यहाँ।
अभी फिगर दिखाएँगे। अनाक्सी श्वसन के समय लैक्टिक अम्ल के जमाव के कारण मांसपेशियों में दर्द और थकान होता है। इस अम्ल के कारण? लैक्टिक अम्ल के कारण, ध्यान रखें। मैग्नीशियम मांसपेशियों के निर्माण में सहायक, मांसपेशियों का निर्माण किससे होता है? मैग्नीशियम से में सहायक है, मैग्नीशियम सहायक है, मैग्नीशियम से होता है। मैग्नीशियम मांसपेशी एक ही शब्द का, एक ही प्रकार का शब्द है। पेशीय संकुचन में कौन सहायक है? <coughs> फास्फोरस और सल्फर। पेशीय शब्द है पेशीय, पी और एस है, पेशीय यानी कि पी है और एस है। फास्फोरस यानी कि फास्फोरस और सल्फर, तो सल्फर और फास्फोरस पेशीय संकुचन में सहायक है। मानव शरीर की सबसे कठोर ऊतक हड्डी होती है और सबसे कमजोर ऊतक मांसपेशी होती है, और इन दोनों को हम लोग पढ़ रहे हैं अभी। ये होती है <clears throat> मानव शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी। ये है मानव शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी सार्टोरियस। सार्टोरियस जो जांघ में होती है, यही होती है सार्टोरियस। ये ये लाल कलर का आपको दिख रहा है सार्टोरियस, ये जंघा से यहाँ से यहाँ तक ऐसे फैलते हुए इधर आती है। तो सार्टोरियस ये जांघ में सबसे लंबी मांसपेशी होती है। सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी होती है? ग्लूटियस मैक्सिमस। तो मैं ग्लूटियस मैक्सिमस ये मांसपेशी जो होती है इधर दोनों साइड में होती है, तो ग्लूटियस मैक्सिमस सबसे बड़ी मांसपेशी होती है। उसके बाद स्टेपिडियस, स्टेपिडियस जो होती है, जो यहाँ पर स्टेपिज होती है और स्टेपिज के नीचे एक छोटी सी मांसपेशी होती है, स्टेपिडियस उसको बोलते हैं। जो मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी है। उसके बाद मेसेस्टर, मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी मेसेस्टर होता है। यहाँ पर होता है मेसेस्टर, यहाँ पर ही थप्पड़ पड़ते हैं ना, तो यहाँ पर मेसेस्टर होते हैं, मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी है। मसल्स में प्रोटीन और अमीनो अम्ल होता है। मसल्स में प्रोटीन, मसल्स बनाना है आपको, बॉडी बनाना है, जिम में जाकर बॉडी बनाना है तो क्या खाएंगे? प्रोटीन्स खाएंगे। और प्रोटीन खाएंगे इसलिए यानी कि मसल, प्रोटीन क्या करता है? मसल्स का निर्माण करता है। और अमीनो अम्ल भी यही करता है, इस, ये सहायता करता है प्रोटीन्स की। मसल्स मोमेंट में सहायक प्रोटीन है एक्टिन और मायोसिन। एक्टिन और मायोसिन ऐसे प्रोटीन है जो मसल मोमेंट में सहायक करता है, यानी कि मसल्स का मोमेंट किससे हो ये डिपेंड करता है इस पर। अगर आपको एक्टिंग करना है तो मसल्स का मूवमेंट करना पड़ेगा, बिल्कुल एक जगह के स्थिर का खड़े होकर तो एक्टिंग कर नहीं पाएंगे। एक्टिंग करेंगे तो मसल्स में यानी कि मांसपेशियों में मूवमेंट होगा। तो अगर आपको एक्टिंग करना है तो मांसपेशियों में मूवमेंट होगा, और एक्टिंग करेंगे तो आपका सीन ले लिया जाएगा, सीन लिया जाएगा। तो एक्टिंग और एक्टिन और मायोसिन ये दोनों प्रोटीन्स मसल्स मूवमेंट में सहायक होते हैं। कैल्शियम में, अस्थियों में कैल्शियम की मात्रा संतुलन एवं नियंत्रण पैराथायराइड ग्लैंड्स करती है। पैराथायराइड ग्लैंड्स ये तितली के आकार की यहाँ पर गले में होती है, अभी फिगर दिखाएंगे। तो तितली के आकार गले में होती है उसे पैराथायराइड कहते हैं। शैशवावस्था में विकास का विकास का केंद्र कार्टिलेज होता है। पैराथायराइड अभी दिखा रहे हैं, ये होती है पैराथायराइड ग्लैंड्स, ये ये गले में होती है पैराथायराइड ग्लैंड्स, यहीं नियंत्रण करती है।
रक्त कोशिकाओं के बनने की क्रिया को हीमोपोएसिस या हेमेटोपोएसिस कहते हैं। हीमोपोएसिस, हीमो का अर्थ होता है रक्त, पोएसिस का मतलब निर्माण, पोएसिस का मतलब कहीं भी देखेंगे तो उसका निर्माण से संबंधित उसका अर्थ निकलेगा। और हीमो का मतलब अर्थ होता है, जैसे हीमोलॉजी, <clears throat> हिमेटो का भी मतलब वही होता है, अर्थ ही होता है, हम्म, रक्त भी होता, रक्त ही होता है। तो रक्त और पोएसिस मतलब रक्त का निर्माण, तो रक्त का निर्माण इसे क्या बोलेंगे? हीमोपोएसिस बोलेंगे या हिमेटोपोएसिस बोलते हैं। हिमेटोलॉजी होता है ना, तो हिमेटोलॉजी क्या होता है? रक्त का अध्ययन। तो इसी प्रकार से हिमेटोपोएसिस या हीमोपोएसिस बोल सकते हैं। लंबी अस्थियों में पाई जाने वाली खोखली गुहा को हैवर्स कैनाल बोलते हैं। खोखली गुहा हमने तीन दो गुहा देखा था, लाल अस्थि मज्जा और पीली अस्थि मज्जा। वो कहाँ पर पाई जाती थी? खोखली गुहा में। और उसी उसी प्रकार से जब लंबी अस्थि में खोखली गुहा होती है तो उसे हैवर्स कैनाल बोलते हैं। मज्जा गुहा का निर्माण ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाओं के द्वारा होता है। कंडरा, एक शब्द आता है, दो शब्द आते हैं, एक कंडरा, एक टेंडन, कंडरा और एक लिगामेंट। एक टेंडन जिसे हिंदी में कंडरा कहते हैं, इंग्लिश याद करें, एक होता है लिगामेंट। दरअसल हड्डियां जो है एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं, जैसे यहाँ ह्यूमेरिस की हड्डी रेडिस और अल्ना से जुड़ी रहती है, तो हड्डी जब एक दूसरे से, हड्डी और हड्डी जब जुड़ती है, एक हड्डी दूसरे हड्डी से जुड़ती है तो उसे बोलते हैं लिगामेंट। और जब हड्डी क्या करती है, मांसपेशी से जुड़ती है, हड्डी के ऊपर मांसपेशियां रहती हैं तो मांसपेशियां जुड़ी रहती है हड्डियां, तो जब हड्डियां मांसपेशियां से जुड़ती हैं तो उसे बोलते हैं टेंडन। तो टेंडन जिसे कंडरा बोलते हैं, इसका निर्माण सिसाइड ग्रंथि के रूपांतरण से होता है। खिंचाव या मोच, स्पेन क्या है? आदमी बोलता है ना कि हमें मोच, पैर में मोच आ गई है, तो पैर में मोच कैसे आती है? टेंडन जो होता है, यानी कि अस्थियां जब मांसपेशियों से जुड़ी रहती हैं उसको टेंडन बोलते हैं। तो टेंडन का आंशिक या पूर्ण रूप से फट जाना, यानी कि मांसपेशियां जो हड्डियों से जुड़ी रहती हैं वहां से जोड़ छोड़ देता है हड्डियों से मांसपेशियों का, तो उसे टेंडन बोलते हैं। ये आप देख सकते हैं एनाटॉमी, इसको हमने दिखाया थायराइड ग्लैंड से। ये देखिए स्पेन और स्प्रेन, स्ट्रेन और स्पेन, स्ट्रेन और स्प्रेन, दो शब्द आते हैं मोच के लिए, लेकिन हिंदी में दोनों का अर्थ मोच ही होता है, मोच होता है। ये टेंडन है, यानी कि हड्डी और मांसपेशी एक दूसरे से जुड़ी हुई है, ये मांसपेशी हड्डी है तो एक दूसरे से जुड़ी हुई है। ये ये जो दिख रहा है ये यहाँ आकर ये दोनों मिल जाएगा तो जुड़ जाएगी, लेकिन छोड़ दिया है यानी कि हड्डी और मांसपेशी के जुड़ाव छोड़ दिया है तो उसे बोलते हैं स्टेन मैच। उसी प्रकार से ये होता है, ये यहाँ पर लिगामेंट है, छोड़ देगा तो स्प्रेन अथवा स्ट्रेन एक ही प्रकार का होता है, इस दोनों का अर्थ मोच ही होता है, मोच।
ये टेंडन है। टेंडन क्या है? ये मांसपेशी आपको दिख रहा है और इधर दिख रहा है आपको हड्डी, इधर हड्डी दिख रहा है, इधर मांसपेशी दिख रहा है। तो हड्डी और मांसपेशी एक दूसरे से जुड़ी हुई है और इसे बोलते हैं टेंडन। ये दोनों हड्डी है, ये भी इधर भी हड्डी, इधर भी हड्डी, ये सब हड्डियां और सब हड्डियां एक दूसरे से जुड़ी होती है तो इसे बोलते हैं लिगामेंट। वही मैंने बताया इस बात को। गठिया, जोड़ों में सूजन आ जाना गठिया कहलाता है। जब जोड़ों में सूजन आ जाता है उसे गठिया बोलते हैं। ऑस्टियोपोरोसिस हमने अभी बताया, ऑस्टियो का अर्थ होता है अस्थि, हड्डी, और पोर का मतलब होता है छिद्र। तो कैल्शियम और विटामिन डी की कमी से अस्थियों में छेद हो जाता है, उसे ही ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं। इसके में कैल्सिटोनिन हार्मोन्स, पैराथायराइड हार्मोन्स और सेक्स हार्मोन्स का असंतुलन से ये होता है, कैल्शियम और विटामिन डी की कमी, और इसमें छेद हो जाता है। अभी दिखाएंगे फिगर में, दिखा देते हैं। ये ये देखिए ऑस्टियोपोरोसिस है, ये हेल्दी बोन है इधर का, और ये है ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि हड्डियों में छेद। ये हेल्दी बोन है, सामान्य हड्डी है, और ये हड्डियों में छेद हो गया है, हड्डियों में ऐसा ऐसा इतना इतना हर जगह छेद हो गया है। तो छेद को जो है कि हड्डियों में छेद कैसे होता है? कैल्शियम और विटामिन डी की कमी से, तो इसे क्या बोलते हैं? ऑस्टियोपोरोसिस। सूखा रोग, रिकेट्स या ऑस्टियोमेलेशिया, विटामिन डी, कैल्शियम और फास्फोरस कमी से हड्डियों कमजोर हो जाती है तो सूखा रोग बोलते हैं। हमने अभी पीछे बताया है रिकेट्स और ऑस्टियोमेलेशिया, छोटे बच्चों में रिकेट्स और बड़े में ऑस्टियोमेलेशिया। पेशी डायफ्रामी, पेशी डायस्ट्राफी, मेखला की पेशियों में कम आयु में क्षति होने पर 12 वर्ष की आयु के पश्चात चलने में असमर्थता आ जाती है। यह पुरुषों में सामान्य है। या हृदयघात व दिमागी की बीमारी से मृत्यु भी हो सकती है। ये एक रोग है पेशीय डायफ्रामी। एक होता है पेगेट्स, इसमें हड्डियां पतली व कमजोर हो जाती हैं तो इसे पेगेट्स बोलते हैं। ये है पेगेट्स, पेगेट्स डिसीज एक रोग है। ये सामान्य प्रकार की हड्डी है जो सीधी है, सामान्य है अवस्था है, और जब ये जो है कमजोर हो गई और टेढ़ी हो गई तो इसे बोलेंगे पेगेट्स रोग। एक होता है टिटेनी, शारीरिक तरल में कैल्शियम की कमी होने पर पेशियों में जल्दी से संकुचन होता है। देखिए टिटेनी और पेगेट्स में क्या अंतर है? टिटेनी में दोनों पैरों की हड्डियां इस प्रकार से टेढ़ी हो जाती है और पेगेट्स में एक किसी एक पैर की। मिस्थीनिया ग्रेविस यह एक प्रकार का स्वयं प्रतिरक्षण रोग है जो तंत्रिका पेशियों को जोड़ों को प्रभावित करता है।
किस प्रकार से देखते हैं। ये है मिस्थेनिया ग्रेविस। मिस्थेनिया ग्रेविस क्या है? यहाँ पर ये मसल्स हैं और मसल्स इससे जुड़ रहा है, इसके बीच है निकोटिनिक, और ये जो होता है कि यहाँ पर ये दूसरे से जुड़ रहा है। यहाँ पर क्या आ रहा है, इनके बीच में एंटीबॉडीज आ गई है। ये हरे हरे कलर के आपको दिख रही है, इनके बीच में एंटीबॉडीज आ गई है और इनके बीच में एंटीबॉडीज नहीं है, तो इसी को बोलते हैं थोड़ी समस्या हो गई जो एंटीबॉडीज आ गई बीच में, तो जुड़ाव कमजोर हो पाए, इसे मायोथेनिया ग्रेविस। ये होता है रिकेट्स एंड ऑस्टोमलेशिया। रिकेट्स और ऑस्टोमलेशिया ये है, ये सामान्य स्थिति है, नॉर्मल कंडीशन है, और ये रिकेट्स अथवा ऑस्टोमलेशिया की कंडीशन है। रिकेट्स छोटे बच्चों में और ऑस्टोमलेशिया बड़ों में, यहाँ देख सकते हैं इस प्रकार से हो जाता है। तो अभी के लिए इतना ही, ये कंकाल एवं पेशी तंत्र खत्म हुआ। अब अगर Video अच्छा लगे तो Video को सब्सक्राइब, Video को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।